गुलबरगा सिटी कार्पोरेशन के मेर डेप्टी मेर एलेक्षन के इने काद में फिर आई रुकावट गुलबरगा सिटी कार्पोरेशन के मेर डेप्टी मेर एलेक्षन को लेकर जारी तनाजे में आया नया मोड गुलबरगा सिटी कार्पोरेशन का मेर डेप्टी मेर एलेक्षन नई ओटर लिस्ट के मताबिक होगा या फिर पुरानी ओटर लिस्ट के मताबिक करनाटक हाई कोट की डिविजनल बेंच 14 मार्च को करेगी समात गुलबरगा हाई कोट की चार रुखनी बेंच ने गुलबरगा सिटी कार्पोरेशन के मेर डेप्टी मेर इनतिखाबात की पुरानी ओटर लिस्ट की बुनियाद पर करनाटका हाई कोट गुलबरगा की सिंगल बेंच के फैसले पर आज रोक लगा दी है इस तरह बीजेपी को गुलबरगा सिटी कारपोरिशन के इख्तिदार में आने से रोकने की कोशिशें कर रही कॉंग्रेस को जबरदस्त धक्का पहुंचा है गुलबरगा सिटी कारपोरिशन के मेर डेप्टी मेर का इलेक्शन पांच फरवरी को होना था लेकिन एक दिन पहले कॉंग्रेस की दरखास पर करनाटक हाई कोट गुलबरगा की सिंगल बेंच ने डिविजनल कमिशनर गुलबरगा जो गुलबरगा सिटी कारपोरेशन के मेर डेप्टी मेर एलेक्शन के एलेक्शन ओफिसर हैं को पुरानी ओर्टर लिस्ट के मताबिक एलेक्शन कराने की हिदायत दी गुलबरगा सिटी कार्पोरेशन के मेर डेप्टी मेर एलेक्शन की पुरानी ओटा लिस्ट के मताबिक अगर गुलबरगा सिटी कार्पोरेशन का मेर डेप्टी मेर एलेक्शन करवाया जाता तो ओटा लिस्ट में शामिल किये गए बीजेपी के छे एमेल सीज ओटिंग में ह इसलिए करनाटका हाई कोट गुलबरगा की सिंगल बेंच के इस फैसले को करनाटक हाई कोट गुलबरगा की चार रुकनी बेंच में चालेंज किया गया और करनाटका हाई कोट गुलबरगा की चार रुकनी बेंच ने करनाटका हाई कोट गुलबरगा की सिंगल बेंच के फै कार्पूरेटर्स का जमाती मौकुफ इस तरह है कॉंग्रेस 27 बीजेपी 23 जेडियस 4 और एक आजाद इन 55 कार्पूरेटर्स के साथ 8 MLS, MLCs और YMPs को भी मेर डेप्टि मेर एलेक्शन में ओट देने का हख हासिल है लेकिन बीजेपी की जानिब से मजीद साथ बीजेपी MLS और MLCs के नाम ओटर लिस्ट में शामिल करने की दरखास पेश की गई इन में से 5 नाम लक्षमन सौधी, तुलसी, मनी, राजुगोडा, सिरुया, भारती, शटी, रगुनात, राओ, मलकापूरे के नाम फेरिस्ट में शामिल कर लिये गए इसतरहा गुलबरगास सिटी कारपूरे ecos के मेर, डेप्टी मेर एलेक्शन में ओट देने वालों की कुलत दाद 68 हो गई और बीजेपी गुलबरगास सिटी कारपूरेस restrict के मेर, डेप्टी मेर एलेक्शन में बाausानी काम्याबी हासिल कर सकती है लेकिन कॉंग्रेस ने करनाटक हाई कोट गुलबरगा की सिंगल बेंच से रुजु होकर पाँच फरवरी को होने वाले गुलबरगा सिटी कारपोरेशन के मेर डेप्टी मेर एलेक्शन पर रोक लगा दी थी बीजेपी के मलसीज ने इसे करनाटक हाई कोट गुलबरगा की डिविजनल बेंच में चालेंज किया करनाटक हाई कोट गुलबरगा के डिविजनल बेंच के जस्टिस यस आर कृष्ण कुमार जस्टिस के यस हेम लेखा ने करनाटक हाई कोट गुलबरगा की सिंगल बेंच क के फैसलेक पर आज रोक लगा दी अगली समात 14 मार्च को मुखरर है 14 मार्च के बाद ही ये वाज़े हो जाएगा के गुलबरगा सिटी कार्परेशन के मेर डेप्टी मेर का एलेक्शन ओटर्स की पुरानी लिस्ट के मुताबिक होगा जिसमें 63 ओटर्स शामिल है या फिर हुआ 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 है